नमस्कार, Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे हिंदी में छंद। और छंद किसे कहते हैं, छंद के कितने भेद होते हैं और मात्रा को कैसे गिना जाता है। तो यह उस वीडियो को आप लोग नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखें। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक पे जा कर के उस वीडियो को आप ज़रूर देखें, जिससे आपका दोहा, सोरठा, रोला का मात्रा गिना जा सके। इसलिए उस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखें। तो आज हम लोग पढ़ेंगे दोहा। दोहा एक मात्रिक छंद होता है, इसमें चार चरण होते हैं। पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं तथा दूसरे तथा चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, उसी को दोहा कहते हैं। बहुत आसान परिभाषा है। दोहा एक मात्रिक छंद होते हैं, इसमें चार चरण होते हैं, पहले और तीसरे। अब यहाँ पहले तीसरे लिखे हैं तो क्या लिखे हैं, तेरह। ध्यान से देखेंगे तो तेरह लिखा गया है। तो पहले और तीसरे में कितनी मात्राएं होती हैं, तो तेरह मात्राएं होती हैं। याद ऐसे रख लीजिए, पहले और तीसरे में कितनी मात्राएं होती हैं, तो तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। और दूसरे और चौथे में चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, उसी को दोहा कहते हैं। दोहा जो है अर्धसम मात्रिक छंद का क्या है, उदाहरण है। दोहा अर्धसम मात्रिक का छंद का उदाहरण है। अब इसका उदाहरण जानेंगे, मात्रा को गिनना जानेंगे, बहुत आसान है। यह कक्षा नौ में और ग्यारह में और बारह में बहुत ही आईएमपी है। कक्षा दस में दोहा नहीं पूछा जाता है, कक्षा दस में सोरठा पूछा जाता है। तो आप लोग दोहा नौ और ग्यारह बारह के बच्चे ध्यान से इसे नोट कर लें और इसे तैयार कर लें। अब यहाँ पर एग्जाम्पल देखिए, बहुत आसान है। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोतिस मानुष चून। देखिए, रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोतिस मानुष चून। अब इसका मात्रा गिनना है तो पहले रहीमन पानी राखिए जो देखा लिखा गया ऊपर, अब एक लाइन लिखेंगे रहीमन पानी राखिए। अब रहीमन पानी राखिए में कितनी मात्राएं होनी चाहिए, क्योंकि वह पहले चरण में है और पहले चरण में तेरह मात्राएं होनी चाहिए। इसमें पहले और तीसरे में आपका तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे और चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएँ होनी चाहिए। तो यहाँ देखिए रहीमन में एक मात्रा, ही में दो एक मात्रा हो जाएगा, म में एक मात्रा, एक मात्रा इसमें। तो ये सब आपका यह जो है आपका सब लघु है। यहाँ पर यह आपका क्या है, गुरु है, यहाँ गुरु है, फिर यहाँ पर भी गुरु है, फिर यहाँ आपका लघु है, फिर आपका गुरु है। इसको जोड़ेंगे, रहीमन पानी राखिए में जो मात्रा दिया गया है इसको जब जोड़ेंगे तो आपकी मात्रा कितना आएगा, तो तेरह आएगा। तो ये मात्रा कैसे लगाया जाता है, तो याद रखिए जो बड़ी मात्रा होता है वहाँ पे दो का प्रयोग करेंगे, जहाँ छोटी मात्रा होता है वहाँ पर एक का प्रयोग करेंगे। यहाँ इसके पहले वाले वीडियो को आप लोग जरूर देखें, जिससे आपको मात्रा पूरा समझ में आ जाएगा। यहाँ बिन में आपका एक मात्रा होगा, यहाँ एक मात्रा होगा, पानी में आपका दो मात्रा, यहाँ नी में भी आपका दो मात्रा, यहाँ एक मात्रा, यहाँ एक मात्रा हो जाएगा, सुन में आपका दो मात्रा हो जाएगा, यहाँ एक होगा। जहाँ पर आपका आपका ये माने छोटी मात्रा हो तो समझ जाइएगा एक लगाना है, और जहाँ बड़ी मात्रा हो वहाँ दो लगाना है। ऐसे आपका मात्रा लगा करके क्रमशः गिना गया है। आप लोग भी मात्रा को लगाएँ और इसको जांच कर लें कि मात्रा लगाना हम जान गए कि नहीं जान गए। यदि आपको मात्रा लगाना नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए और हमें बताइए कि हमें मात्रा समझ में नहीं आ रहा है। तो मात्रा अगर समझ में नहीं आएगा तो अलग से एक वीडियो बना करके वीडियो को अपलोड कर दिया जाएगा। तो इस मात्रा को अच्छे से अपने नोट कर ले कॉपी पर और मात्रा को गिने। तो समझ में आ गया होगा दोहा। अब हम लोग पढ़ेंगे चौपाई। चौपाई बहुत आसान परिभाषा है। चौपाई चौपाई सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं। अब देखिए चौपाई भी सममात्रिक छंद है आपका, पहले आपका दोहा जो था अर्ध सममात्रिक छंद था, अब ये चौपाई जो है सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। याद रखिएगा प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, तो सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। तो चौपाई समझ में आ गया। यह क्लास नौ ग्यारह बारह में हमेशा पूछा जाता है, इसे अच्छे से आप लोग तैयार कर लीजिए। अब या आप लोग जो उदाहरण दिया गया है, ऐसा उदाहरण दिया गया है जो आप लोग सुने होंगे। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजाकर, रामदूत अतुलित बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। बहुत आसान परिभाषा के साथ उदाहरण दिया गया है। इस उदाहरण को अपने कॉपी पे नोट करके और इस पे मात्रा लगाना सीख लीजिए। यदि आप मात्रा में कोई दिक्कत होता है तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए। अगला हम लोग पढ़ेंगे सोरठा। अब यह कक्षा दस में बहुत ही आईएमपी माना जाता है। दोहा के सोरठा क्या है, तो सोरठा एक मात्रिक छंद होता है। सोरठा क्या होता है, एक मात्रिक छंद होता है।
इस जो यह दोहा का उल्टा होता है। अभी इसके पढ़, पहले हम लोग पढ़े थे दोहा। दोहा में चार चरण होते हैं, पहले और तीसरे में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। अब इसके पहले वाले में अभी पहले पढ़े हैं दोहा, अब इसमें हम लोग पढ़ेंगे सोरठा। तो सोरठा क्या है? यह दोहा का उल्टा होता है। जैसे आपका दोहा में आप पढ़े थे पहले और तीसरे में तेरह तेरह मात्रा, अब इसमें कहेंगे पहले और तीसरे में ग्यारह ग्यारह मात्रा कहना है। बस थोड़ा सा बदला हुआ है परिभाषा, बहुत आसान है, जो कक्षा दस में हर साल पेपर में आता है। तो सोरठा एक मात्रिक छंद होता है, यह दोहा का उल्टा होता है। इसमें चार चरण होता है, पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं और दूसरे तथा चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। समझ में आ गया होगा। यह दोहा का उल्टा है। दोहा में पहले और तीसरे में तेरह तेरह थे, लेकिन सोरठा में पहले और तीसरे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं और दूसरे और चौथे में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। बहुत आसान इसका एग्जाम्पल भी दिया गया है, इस एग्जाम्पल को नोट कर लेंगे और मात्रा भी लगा लेंगे। नीचे मात्रा लगा हुआ है, इस मात्रा को अपने कॉपी पर नोट कर लीजिए। जैसे एग्जाम्पल दिया, जेहि सुमिरत सिद्धि होई गणनायक करी करिवर बदन, करहु अनुग्रह सोई बुद्धि राशि शुभ गुण सदन। आपका जो दिया गया एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल को नोट कर लीजिएगा। सोरठा का एग्जाम्पल है और नीचे जो है यहाँ मात्रा लगाया गया है, इस मात्रा को अपने कॉपी पर भी नोट कर लीजिएगा। कहाँ से कौन मात्रा, किस पर एक मात्रा लगा है, किस पे दो मात्रा है। इस पे एक मात्रा है, यहाँ पर आपका देख रहे हैं यहाँ एक मात्रा लगा हुआ है, यहाँ एक पर एक मात्रा, यहाँ ये भी एक है, यहाँ भी एक है, यहाँ पर भी एक है, यहाँ पर भी, यहाँ देखिए दो मात्रा, क्योंकि यहाँ बड़ी मात्रा लगा हुआ है, इसे गुरु कहते हैं। ऐसे जो बना है गुरु कहते हैं, ऐसे बना रहेगा उसको लघु कहते हैं। तो इस मात्रा को अपने कॉपी पर नोट कर लीजिएगा और इसको समझ लीजिएगा कौन कहाँ पे कैसे मात्रा लगा हुआ है। यदि मात्रा लगाना नहीं जानते हैं तो नीचे वाले जो डिस्क्रिप्शन लिंक है उस लिंक पर भी आपका वीडियो बनाया गया है, उस वीडियो को आप लोग देख लें। अब हम लोग पढ़ेंगे रोला। यह दस में आईएमपी है, दस में दो पूछा जाता है, सोरठा या रोला। तो सोरठा रोला दोनों तैयार कर लीजिए, दोनों में से पेपर में एक जरूर आता है, इसे अच्छे से तैयार कर लीजिए। रोला एक सममात्रिक छंद होता है, इसमें आठ चरण होते हैं, इसके प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं। याद रखिएगा, रोला एक सममात्रिक छंद होता है, इसमें आठ चरण होते हैं, इसके प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं। जैसे आपका यहाँ पर मा आपको एग्जाम्पल दिया गया है, इस एग्जाम्पल को अपने कॉपी पर नोट कर लीजिए।
अब इसका एग्जाम्पल जो देख रहे हैं आपका, जीती जाती सुई हुई, जीती जाती हुई जिन्होंने भारत बाजी। अब इसको जब मात्रा गिनेंगे तो इसमें 24 मात्राएं हैं। मात्रा इसके ऊपर लिख दिया गया है, इसे अपने मात्रा भी आप लगाइए और इसको गिनिए, देखिए 24 मात्रा है कि नहीं है। तो जीती जाती हुई जिन्होंने भारत बाजी, निज बल से बल मेट विधर्मी मुगल कुराजी। आपका ध्यान देंगे, सब मात्रा को एक एक मात्रा को गिनना सीखिएगा। अगर कोई भी दिक्कत होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। जिनके आगे ठहर सके, जिनके आगे ठहर सके जगी न जहाजी, है यह वही प्रसिद्ध छत्रपति धूप शिवाजी। आपको जो एग्जाम्पल दिया गया है, इस एग्जाम्पल को आप लोग अपने कॉपी पर नोट कर लीजिएगा और इसे रट लीजिएगा और मात्रा लगाना भी सीख लीजिएगा। तो समझ में आ गया होगा कि यह जो मात्रा है, यह मात्रा जो रोला का था, अब रोला के बाद से हम लोग पढ़ेंगे इंटर में बहुत ही आईएमपी है कुंडलियाँ। अब कुंडलियाँ क्या हैं? तो कुंडलियाँ बहुत ही आसान परिभाषा है। इनमें दो चीज़ को लेकर के जोड़ करके बनाया गया है। दो कौन है? तो दोहा और रोला है। तो दोहा और रोला जोड़कर कुंडलियाँ छंद बनता है। कुंडलियाँ छंद कैसे बनता है? तो दोहा और रोला को जोड़कर कुंडलियाँ छंद बनता है। कुंडलियाँ के प्रथम दो चरण में दोहा का लक्षण, देखिएगा कुंडलिया में प्रथम दो चरण में दोहा का लक्षण और बाद में चार चरण में रोला का अक्षर हो लक्षण होता है। याद रखिएगा कि जब हमारा प्रथम दो चरण में दोहा का लक्षण होता है और बाद में जो होते हैं चार चरण में रोला का लक्षण होता है। तो कुंडलिया में कितने चरण हो जाएंगे? तो कुंडलिया में छः चरण होते हैं। याद रखिए कुंडलिया में कितने चरण होते हैं? तो छः चरण होते हैं। दोहा का अंतिम चरण रोला का प्रथम चरण होता है। यह ध्यान देना है, दोहा का जो अंतिम चरण रहता है वह रोला का प्रथम चरण होता है। इसका मतलब यहाँ एग्जाम्पल जब देखेंगे तो और समझ में आएगा। दोहा और रोला को मिला करके बना है कुंडलियाँ। अब यहाँ दोहा देखिए, दो लाइन लिखा गया है, दौलत पाए न कीजिए सपने में अभिमान, चंचल चल दीन चार चारी को ठाऊ न रहत निदान। यह जो एग्जाम्पल दिया गया है वह दोहा का एग्जाम्पल है और नीचे जो एग्जाम्पल दिया गया है वह रोला का एग्जाम्पल है। इस रोला में क्या देख रहे हैं कि दोहा का जो अंतिम लाइन है, अंतिम जो चरण है, ठाऊ न रहत निदान। अब देखिए देखिए ठाऊ न रहत निदान, ये पहला हो जाता है।
बस यही ध्यान, ये पूरा जो देख रहे हैं यह एक चरण माना जाता है, दो चरण, तीन चरण, चार चरण और ऊपर दो चरण, इसको लेकर के टोटल छह चरण हुए हैं। तो दोहा और रोला को जब जोड़ते हैं तो कुंडलिया बनता है। लेकिन इसमें भी कुछ विशेष बातों को ध्यान रखना है कि इसका जो अंतिम और माने दोहा का अंतिम चरण और रोला का प्रथम चरण होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए आपका यहाँ जो हमारा क्या लिखा गया है, ध्यान से देखेंगे तो आपका दोहा का आप लिखा गया आपका चारों चरणों में रोला का लक्षण होता है। दोहा का अंतिम चरण देखिए लिखा है दोहा का अंतिम चरण रोला का प्रथम चरण होता है। तो याद करिए दोहा का अंतिम चरण जो होता है वह आपका रोला का प्रथम चरण होता है। इसे अपने कॉपी पर एग्जाम्पल को नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिए और मात्रा लगाना भी सीख लीजिए। और मात्रा अगर नहीं लगाना जान पाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक पर जा कर के मात्रा लगाना वाला वीडियो भी सीख लीजिए। कहाँ पे का पर का में कितना मात्रा, की में कौन सा मात्रा लगेगा, ये सब बताया गया है। उस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करें। आज हम लोग पढ़े हैं छंद और आने वाले वीडियो को भी आप लोग ज़रूर देखें। आज तब तक के लिए नमस्कार।